नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CHS Study Capital के इस यूट्यूब चैनल पर। कई सारे बच्चों के लगातार प्रश्न आ रहे थे कि सर फॉर्म आएगा, कहाँ फिल करेंगे, कैसे फिल करेंगे, कब आएगा, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता दीजिए। क्योंकि देखिए, आप एक अगर स्टूडेंट हैं, क्लास एट स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं, इतनी छोटी कक्षा में पढ़ रहे हैं या क्लास टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं, तो आपके अंदर क्यूरियोसिटी होती है, मैं मानता हूं इस बात को कि आप ये जानना चाहते हैं कि सर फॉर्म आएगा सेंट्रल हिंदू स्कूल का तो मैं फिल कहाँ करूंगा, कैसे मैं फॉर्म भरूंगा, क्या क्या फॉर्म के डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कैसे पेमेंट होगा, ये सब मुझे थोड़ा बता दीजिए। लेकिन मैं अभी आ, सभी बच्चों को यही कहता हूं, चाहे मैं क्लास करने के दौरान या क्लास बता, पढ़ाने के दौरान या ऐसे वीडियोस बनाने के दौरान, कि आपका डायरेक्टली जो फोकस होना चाहिए वो अभी आपका सिलेबस कंप्लीशन पे होना चाहिए और साथ में आपको प्रैक्टिस की जरूरत है तो प्रैक्टिस करते रहिए। बाकी ये जो छोटे मोटे वीडियोस के टॉपिक्स जो आपको लगते हैं कि हाँ महत्वपूर्ण है, वो मैं बना के आपको देता रहूंगा। छह से सात मिनट के, आठ मिनट की वीडियोस आप देखिए और अपने आप को धीरे धीरे CHS के लिए इंपॉर्टेंट जो अपनी जो कड़ी है उसको मजबूत बनाते रहिए। क्योंकि देखो होता क्या है ना कि जब आप उस चीज से रिलेटेड आप सर्च करते हैं, उस चीज से रिलेटेड आप वीडियोस देखते हैं, तो यूट्यूब हुआ या इंस्टाग्राम हुआ, हर जगह आपकी जो ट्रैक रिकॉर्डिंग हो रही है वो यही कहती है कि आप जो चीजें सर्च कर रहे हैं वही चीजें आपको दिखाई जा रही है, परोसी जा रही है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप हमारे द्वारा जुड़े हैं सेंट्रल हिंदू स्कूल की तैयारी करने के लिए, CHS की तैयारी करने के लिए, और उसमें मैं आपको बता रहा हूं, हर एक छोटी से छोटी अपडेट आप तक पहुंचा रहा हूं, अगर आप जुड़े हैं तो ऑब्वियस सी बात है यूट्यूब भी आपको यही चीजें रिकमेंड करेगा, आपके दिमाग में आपके आ, हर एक कदम पे सेंट्रल हिंदू स्कूल को ले आके परोसेगा आपके लिए। तो CHS BHU के फॉर्म की बात करें तो आपको कई बारी मैंने बताया भी है कि आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट के फेब में तो नहीं ही आता है, मिड फेब में या लास्ट वीक ऑफ फेब में आपका जो फॉर्म है आता है। पिछली बार 28 फेब के आसपास फॉर्म आया था, इस बार भी ऐसे ही चांसेस हैं कि आपके 25 से 30, 25 से 28 फेब के बीच में आपके फॉर्म आ सकते हैं। फिलहाल अगर आपका फॉर्म आ जाता है तो उसके लिए प्रिपेयर होना सबसे आवश्यक है आप सभी के लिए। पहले चीज तो कई बार मैंने देखा है कि फॉर्म आता है तो बच्चे लग जाते हैं फिल करने में, क्योंकि तीन से चार महीने का इंतजार करते रहते हैं कि जैसे ही फॉर्म आएगा तुरंत फिल करेंगे, और उस फॉर्म फिल करने के दौरान वो कर देते हैं गलतियां। गलतियां तो सुधारी जाती हैं, मौका दिया जाता है आपको सुधारने का, लेकिन उस गलती को सुधारने के लिए आपसे एक्स्ट्रा पैसे चार्ज कर लेता है। तो भाई एक्स्ट्रा पैसे ना देने पड़े, इसलिए मैं पहले से ही आपको प्रिपेयर करा दूं कि फॉर्म कैसे भरेंगे। स्टेप बाय स्टेप आप यहां से पहले ही थोड़ा सा अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिए, डॉक्यूमेंट्स क्या लग रहे हैं आपके आप देख लीजिए, ताकि उस दौरान आपको एक्स्ट्रा चार्जेस ना देने पड़े। चलिए तो बात करते हैं सबसे पहले आपकी वेबसाइट कौन सी होती है जहां पे आपका फॉर्म आता है, तो यहाँ पे आप नोट कर लीजिए, ऑफिशियल वेबसाइट है B H U online dot in. ये ऐसी वेबसाइट है जहां पे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स, लेटेस्ट अपडेट्स या डिप्लोमा कोर्सेज हो गया, यूनिवर्सिटी कोर्सेज हो गया, यूनिवर्सिटी के जो प्रोग्राम हो गए, वो सब यहाँ पे आपको डिस्प्ले होते हैं।
ये एडमिशन पोर्टल है। BHU का क्या है? एडमिशन पोर्टल है। अब सेंट्रल हिंदू स्कूल भी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का ही एक स्कूल है, तो उसके लिए भी जो रजिस्ट्रेशन होता है, एनरोलमेंट होता है, वो यहीं से होता है। क्या नाम है? BHU online dot in. उसके बाद मैं बताऊंगा how to fill form, form कैसे फिल किया जाता है, स्टेप बाय स्टेप चलना। तो सबसे पहले जब आप देखेंगे, अलग है भाई, ऐसी आपकी वेबसाइट होती है और इस वेबसाइट में मैं आपको दिखा दूं थोड़ा सा कि यहाँ पे आप देखेंगे तो ऐसे ही आपको डैशबोर्ड में यहाँ पे लिखा मिलेगा, जैसे यहाँ पे लिखा apply for MBA, MBA first B, यहाँ पे आपको लिखे मिलेगा apply for school entrance test. वहां पे ऐसे क्लिक here to apply का ऑप्शन आएगा। जैसे आप क्लिक here to apply पे टैप करेंगे, आप देखेंगे आपको रजिस्टर करने के लिए बोलेगा। दो ऑप्शन होते हैं आपके पास में। मेन जो आपका ऑप्शन होता है वो ईमेल आईडी और पासवर्ड से होता है। नहीं है तो आपके पास में आधार कार्ड है, मोबाइल नंबर है, पासवर्ड है, आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ईमेल लिख देता हूं ताकि आपको ऐसा ना लगे मैंने बताया नहीं। ईमेल आईडी डालेंगे और आपको ईमेल पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा, उसको आप डालेंगे, अपना पासवर्ड जनरेट करेंगे, आप रजिस्टर करते हैं अपने आप को। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है वो आपका पर्सनल डिटेल्स फिल करने का होता है। आप यहाँ पर अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करेंगे, आपका नाम क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, माताजी का क्या नाम है, आप आ, किस क्लास में भी हैं, आपकी उम्र क्या है। उसके बाद आपकी एकेडमिक डिटेल्स पूछता है, टेंथ कब पास किया, ट्वेल्थ कब पास किया, टेंथ में कितने नंबर थे, ट्वेल्थ में कितने नंबर थे। ये सब डिटेल्स लेने के बाद आपसे लेता है आपके फोटो और आपकी सिग्ने-, आपकी फोटो और आपकी सिग्नेचर अपलोड करने को बोलता है। कई लोग कहते हैं कि आपको आपका आय जाति निवास लगेगा, उसको कलेक्ट करके रख लीजिए, टेंथ की मार्कशीट रख लीजिए, ट्वेल्थ की मार्कशीट रख लीजिए, कुछ नहीं लगता है, सिर्फ और सिर्फ आपका डॉक्यूमेंट के नाम पे फोटो और सिग्नेचर लगता है। यही आपका डॉक्यूमेंट अपलोडिंग होती है। डॉक्यूमेंट अपलोडिंग में सिर्फ आपका फोटो और सिग्नेचर लगेगा, बाकी आपकी पर्सनल डिटेल्स और अकेडमिक डिटेल्स आपको फिल करनी रहती है। फिल करने के जस्ट बाद आप आगे आएंगे तो आप देखेंगे कि आपका पेमेंट का प्रोसेस दिखता है। पेमेंट के प्रोसेस के लिए यहाँ पे एटीएम कार्ड है आपके पास में, एटीएम कम डेबिट कार्ड है या नेट बैंकिंग है या क्रेडिट कार्ड है, आप किसी से भी अपने पेमेंट को फाइनल करा सकते हैं। यहां के बाद से आपका फॉर्म फिल हो जाता है। लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि फॉर्म फिल करने के दौरान जब पर्सनल डिटेल्स आप फिल करेंगे, वहां पे एक महत्वपूर्ण चीज आती है डीओबी का, डेट ऑफ बर्थ का। डेट ऑफ बर्थ कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वो फिल करते हैं और देखते हैं कि वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा होता है। तो ये एक्सेप्ट तभी करेगा अगर आप क्लास एट्थ में हैं, नाइन्थ के लिए पढ़ रहे हैं, तो अब आपके लिए भाई महत्वपूर्ण है कि आपकी उम्र जो होनी चाहिए वो तेरह से पंद्रह साल के बीच में होनी चाहिए। अगर आप इलेवेंथ एंट्रेंस एग्जाम के लिए हैं तो आपकी उम्र क्या होनी चाहिए, पंद्रह से सत्रह के बीच में होनी चाहिए। तो ये अगर आपकी नहीं है डेट ऑफ बर्थ, अगर आपका ये क्लियर नहीं है, तब जाके आप फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे, आपको बीच में ही रोक दिया जाता है। तो महत्वपूर्ण ये है कि आप स्पष्ट तौर पर समझ लीजिए इस चीज को, ताकि आपके समय में परेशानी ना हो। अगर आप उम्र क्रॉस कर चुके हैं तो भाई आपके पास में ऑप्शन है, अभी ऑप्शन एक बचता है, मैं बताता हूं आपको, सेपरेट करके बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए यही आपके लिए पैमाना हो जाता है भाई आपका क्या करना होगा, फॉर्म जो है अगर आपकी डेट ऑफ़ बर्थ नहीं है, आप एलिजिबल नहीं है तो आप फॉर्म नहीं फिल कर पाएँगे। अल्टरनेटिव मैं बताऊँगा, लेकिन सेपरेट वीडियो में बताऊँगा। चलिए, अगर आप CHS की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो CHS JNV capital का एप्लीकेशन के बारे में तो आपने सुना ही होगा। फ़ेमस एप्लीकेशन है भाई four point three, four point four something rating है और पॉपुलर मैं बात करूँ ओवरऑल ओवरऑल इंडिया के लेवल पे तो CHS एंट्रेंस एग्ज़ाम तैयारी कराने वाला सबसे बेहतर एप्लीकेशन है और सबसे ज़्यादा डाउनलोडिंग इसके है। लॉगिन करिए, रजिस्टर करिए और संकल्प 2.0 का बैच हमारा अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करनी है, वन टाइम सब्सक्रिप्शन चाहिए तो हमारा नव निर्माण बैच आप ले सकते हैं। नव निर्माण बैच अगर आप लेते हैं तो हमारे संकल्प 2.0 का एक्सेस अपने आप मिल जाएगा। आगे चल के अगर आप देखेंगे कि कोई भी क्रैश कोर्स आ रहा है, टेस्ट सीरीज़ आ रही है, वो ऑटोमेटिकली नवनिर्माण वाले बच्चों को फ्री मिल जाती है। तो ये फ़ायदा वहाँ पे विशेष होता है। कॉन्टैक्ट करिए seven three five five three three nine one nine seven के कॉन्टैक्ट नंबर पर और हमारे पर्सनल जो असिस्टेंट है, जो पर्सनल आपको गाइड करने वाले हैं, वो आपको बेहतरीन तरीके से गाइड करेंगे कि किस तरीके से आप कोर्सेज में एनरोल हो जाएँगे। ऑफलाइन अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो आप हमारे लंका BHU वाले ऑफलाइन सेंटर पर आ सकते हैं, जो कि वाराणसी में स्थित है। आइए Study Capital अकेडमी करके आपको बड़ा सा होर्डिंग दिखेगा और वही हमारा ऑफलाइन सेंटर है। लंका के पास में आप देखेंगे we to mall के पीछे। इस वीडियो में बस इतना ही, याद रखिएगा अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो भाई ऐसा नहीं कि कहीं और आप चले जाएँ, क्योंकि एकमात्र प्लेटफॉर्म है जो आपको सेंट्रल हिंदू स्कूल के लिए गाइड कर रहा है, तो आपको कोई और मिलेगा ही नहीं। तो भाई सेंट्रल हिंदू स्कूल की तैयारी करने के लिए लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये वीडियो कैसी लगी। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Bye bye.